Welcome students, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 11 साइंस मैथमेटिक्स में रिलेशन के बारे में। ओके, इससे पहले वीडियो में मैंने Cartesian Product क्या होता है उसके बारे में बताया था और उसके एक्सरसाइज से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे देख भी सकते हैं। ओके, रिलेशन जो है ये पेज नंबर 38 में है SN dey book में। तो स्टूडेंट रिलेशन जो है ये Unit 1 चैप्टर 2 में है। रिलेशन के साथ आगे फंक्शन या मैपिंग है। ओके, तो फंक्शन या मैपिंग उसको मैं बाद में करूँगा, पहले तो रिलेशन को करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम जान लें कि रिलेशन का डेफिनेशन क्या है। ऐसे तो रिलेशन का ऐसे मीनिंग होता है ताल्लुक, ठीक है, लेकिन मैथमेटिक्स में रिलेशन का जो है मीनिंग, इसको अगर देखेंगे तो यहाँ भी एक रिलेशन मिलेगा हमें, एलिमेंट्स के बीच में क्या रिलेशन है उसके हिसाब से। तो सबसे पहले इसका डेफिनेशन देखें तो रिलेशन क्या होता है। रिलेशन जो होता है ये एक सबसेट होता है। रिलेशन क्या होता है, ये एक सबसेट होता है, इसको याद रखना है। अच्छा, ये किसका सबसेट होता है? तो रिलेशन जो है ये Cartesian Product का सबसेट होता है, Cartesian Product का सबसेट होता है। अब Cartesian Product जो है वो हम दो अलग-अलग सेट का भी ले सकते हैं और एक सिंगल सेट का भी उसके साथ ही ले सकते हैं। ठीक है, हम दोनों तरह के रिलेशन को देखेंगे। पहले दो अलग-अलग सेट का Cartesian Product और फिर उसका रिलेशन हम यहाँ देख रहे हैं। तो मान लीजिए कि ए और बी दोनों नॉन एम्प्टी सेट है, if A and B are two non empty set, ठीक है, then a relation R, relation को हम लोग कैपिटल आर से डिनोट करते हैं समझाने के लिए, from the set A to the set B, relation जो होगा वो सेट ए से सेट बी में होगा, इज डिफाइंड एज, इसको इस तरह से डिफाइन करते हैं, as a subset of A cross B, subset of A cross B, यानी ए और बी का Cartesian Product और इसका कोई भी सबसेट अगर हम लेते हैं, कोई भी एक सबसेट होता है तो वो एक रिलेशन होगा। दैट इज आर जो है, ये आर अगर एक रिलेशन है तो वो ए क्रॉस बी का क्या होगा, सबसेट होगा। ठीक है, तो कोई भी दो सेट का अगर हम Cartesian Product लेते हैं और फिर उसका कोई सा भी सबसेट अगर होता है तो वो एक रिलेशन होगा। ठीक है, अब हम यहाँ पर जो है कुछ एग्जाम्पल से यहाँ पे समझ लेंगे। जैसे मान लीजिए ये सेट ए है, इसमें एलिमेंट है 1 2 3, सेट बी है, इसमें एलिमेंट है ए बी सी। अब अगर हम ए और बी का Cartesian Product लेंगे तो क्या होगा, हमें पता है Cartesian Product कैसे करना चाहिए। इसके पहले एलिमेंट के साथ इसके सभी एलिमेंट का पहले हम ऑर्डर पेयर लेंगे। वन से ए का लेंगे वन कोमा ए, वन से बी का लेंगे वन कोमा बी, वन से सी का लेंगे वन कोमा सी। फिर टू से इसके सभी का ऑर्डर पेयर लेंगे two comma A, two comma B, two comma C, इस तरह से two comma A, two comma B, two comma C. फिर थ्री के साथ लेंगे ए बी सी का three comma A, three comma B, three comma C. तो ये हो गया ए ए और बी का Cartesian Product. ओके, अब ये जो आ गया ए क्रॉस बी, ये पूरा सेट, इसमें से कोई सा भी अगर हम सबसेट ले लेंगे, इसमें से कुछ एलिमेंट्स लेकर अगर हम एक सबसेट ले बना लेते हैं तो वो एक रिलेशन होगा ए और बी के बीच में। जैसे मान लीजिए इफ आर इक्वल टू अगर मान लीजिए ये है, ये एक हमने एक सबसेट ले लिया तो वन कोमा ए ये एलिमेंट ले लिया, टू कोमा बी ये एलिमेंट ले लिया, टू कोमा सी ये एलिमेंट ले लिया, थ्री कोमा ए ले लिया और थ्री कोमा सी ले लिया, मतलब एक दो तीन चार पाँच, पाँच एलिमेंट हमने यहाँ पे ले लिया, ये एक सेट हुआ। ठीक है, तो ये सेट आप देखेंगे ये ए क्रॉस बी का क्या है, सबसेट है, क्योंकि इसी में से कुछ एलिमेंट को लेकर हमने ये लिया है, तो ये हो गया ए क्रॉस बी का क्या हो गया, सबसेट हो गया, है ना। देन आर जो है ये ए क्रॉस बी का सबसेट हो गया, तो हम बोलेंगे कि आर क्या है, ए से बी में एक रिलेशन है, hence R is a relation from A to B. ठीक है, तो ये समझ में आ गया। कोई भी दो सेट ए और बी है, उसका Cartesian Product का कोई सा भी अगर हम सबसेट लेंगे तो वो एक रिलेशन होता है। ठीक है, तो what is relation? Relation is a subset of a Cartesian Cartesian product of two sets. Okay, relation is a subset of Cartesian product of two sets. तो ये एक हो गया रिलेशन। अब हम रिलेशन बहुत तरह से हम लोग जो है बना सकते हैं, जैसे कि ए क्रॉस बी का हमने यहाँ पे एक सबसेट लिया, सबसेट हम बहुत तरह से अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, तो हमें हर बार एक नया रिलेशन मिलता जाएगा। तो हम बहुत सारे रिलेशन अपने से डिफाइन कर सकते हैं, उसको हम बना सकते हैं। यहाँ मैंने लिखा है कि इफ़ एक्स कॉमा वाई, ये जो ऑर्डर पेयर है अगर ये आर में बिलोंग करता है, आर में अगर ये है, then we say that X is related to Y. मान लीजिए ये ऑर्डर पेयर अगर उस रिलेशन सबसेट में है, रिलेशन में है, तो हम बोलेंगे एक्स और वाई जो है ये एक दूसरे से क्या है, रिलेटेड है। एक्स और वाई एक दूसरे से क्या है, रिलेटेड है। X is related to Y by the relation R. R relation के जरिया एक्स और वाई आपस में क्या है, रिलेटेड है, जुड़े हुए हैं। ठीक है, रिलेशन एक्स और वाई ये दोनों एलिमेंट है। एक्स जो है ये सेट ए का एलिमेंट, मान लीजिए जो पहला वाला सेट होगा, वाई जो है वो दूसरे सेट का एलिमेंट होगा। अब एक्स और वाई क्या है, आपस में रिलेटेड है, जुड़े हुए हैं, आपस में रिलेशन है इनका। तो रिलेशन कौन सा रिलेशन इसको आपस में जोड़ के रखा, ये रिलेशन आर आपस में जोड़ के रखा है। तो उसी तरह हम लिखते हैं X is related to Y by the relation R. X और वाई आपस में जुड़े हुए हैं आर रिलेशन के ज़रिया से। ठीक है, और उसको हम लोग इस तरह लिखते हैं एंड वी राइट इस तरह लिखा जाता है एक्स रिलेटेड टू वाई, ठीक है। यहाँ पे ये आर जो है कैपिटल आर, ये उस रिलेशन को बता रहा है, जैसा रिलेशन हम डिफाइन करेंगे बताएंगे। इसी तरह अगर मान लीजिए एक्स कोमा वाई उस आर रिलेशन में नहीं है, doesn't belong to R, R में नहीं है, तो हम बोलेंगे X is not related to Y by the relation R, और फिर हम उसको ऐसे लिखते हैं X not related to Y. अगर मान लीजिए उसमें, अ, वो रिलेशन में नहीं है, अगर वो ये, ये ऑर्डर पर अगर उस रिलेशन में नहीं है। जैसे एग्जाम्पल वन में क्या है, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल वन में वन कोमा इस रिलेशन में है, आर में है, है ना, वन कोमा बिलोंग टू आर है, तो हम क्या बोलेंगे one and A are related by the relation R, one is related to A by the relation R, ठीक है। हेंस इस तरह हम किस तरह लिख सकते हैं, one is related to A, इस तरह से लिखा जाता है। लेकिन, अ, अगर आप देखेंगे उस रिलेशन में वन कोमा बी नहीं है, उसमें डजेंट बिलोंग टू आर में वन कोमा बी नहीं है, मैंने उस तरह नहीं लिया था, है ना, यहाँ पे वन कोमा बी नहीं है, यहाँ पे आर पे, आर में वन कोमा बी नहीं है, टू कोमा बी है, तो हम क्या बोलेंगे, वन कोमा बी आर में नहीं है, डजेंट बिलोंग टू आर, तो हम बोलेंगे one doesn't belong to, one doesn't related to B by the relation R. One जो है बी के साथ रिलेटेड नहीं है, one doesn't belong related to B by the relation R. और फिर हम किस तरह लिख सकते हैं, इस तरह वन रिलेशन का लिख के इस तरह से क्रॉस कर देना है और यहाँ B, one doesn't related to B, one जो है बी के साथ रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो अगर रिलेटेड होगा तो, अ, लिखना है इस तरह से related, one, related to A. अगर, अ, रिलेटेड नहीं है तो फिर उस तरह लिख देंगे। जैसे यह टू कोमा बी आर में है तो इस तरह लिख सकते हैं two related to B, two comma C R में तो हम लिख सकते हैं टू रिलेटेड टू सी, इस तरह से हम लिख सकते हैं। ओके, रिलेशन का एक दूसरा एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए सेट एम जो है ये सेट ऑफ मैन है, ठीक है, यानी ए, आदमियों का सेट है, ठीक है, माने पुरुषों का। डब्लू क्या है, सेट ऑफ वुमेन है, यानी औरतों का सेट है डब्लू, ठीक है। अब मान लीजिए हम इस तरह से अगर लिखते हैं then X is the husband of Y, X जो है वो वाई का हस्बैंड है, defines a relation R from the set M to the set W. तो अगर हम इस तरह लिखते हैं एक इंग्लिश में कि एक्स वाई का हस्बैंड है, तो ये भी एक रिलेशन होगा, कहाँ से कहाँ में, सेट एम से सेट डब्लू में, सेट एम से सेट डब्लू में, ठीक है। तो ये एक रिलेशन क्यों होगा, इस तरह से रिलेशन हम अपने से बना सकते हैं। रिलेशन क्यों होगा, देखिए सेट एम या सेट डब्लू है, मान लीजिए यहाँ पे अगर हम उसको, जो आदमी है उनको हम अगर नाम दे देते ए बी सी डी इस तरह से, और वुमेन का नाम अगर हम लोग लिख लेते एक्स वाई जेड, और फिर उनका अगर हम लोग Cartesian Product करते तो इस तरह से आता, मान लीजिए पहला एक्स कोमा वाई इस टाइप का आता, तो ये पहला वाला एलिमेंट सेट एम से होता तो ये पहला वाला मेन होता, मेन को बताता। दूसरा वाला जो होता ये सेट डब्लू से होता, यानी ये वुमेन को बता रहा है, ठीक है। इस तरह का हमें Cartesian Product में सभी एलिमेंट मिलता, ऑर्डर पेयर, ठीक है। अब इसी का जब हम सबसेट लेंगे, सबसेट लेंगे तो उसमें भी इसी टाइप का आएगा, पहला वाला मेन, दूसरा वाला वुमेन। तो अब अगर रिलेशन अगर हम इस तरह से लिखते हैं कि X is the husband of Y, तो मतलब आर में वही एलिमेंट आएगा, आर में वही ऑर्डर पेयर आएगा कि जहाँ पर जो एक्स होगा आदमी वो वाई का हस्बैंड होगा, यानी इस औरत का अगर वो हस्बैंड होगा तभी वो इस रिलेशन में आएगा, उस सेट में आएगा, सबसेट में, ओके। तो इस तरह से हम बना सकते हैं, वरना ऐसे तो सभी Cartesian Product में तो जितने man women man women man women का इस तरह पेयर आ जाएगा, लेकिन रिलेशन में कौन रहेगा? रिलेशन जो एक सबसेट होगा उसमें जो उसका हस्बैंड है, अगर इस तरह हस्बैंड और वाइफ का अगर इस तरह से पेयर होगा तो ही वो इस रिलेशन में आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ वहाँ पे लिखा हुआ एक्स कोमा वाई अगर आर में है तो इसका मीनिंग होगा, ये इम्प्लाई करेगा कि X is the husband of Y, okay. X Y का हस्बैंड होगा तभी इस रिलेशन में होगा, अगर एक्स वाई का हस्बैंड नहीं है तो फिर उस रिलेशन में नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह आर में क्या होगा, हमें सिर्फ ऐसे कुछ ही एलिमेंट मिलेंगे, अगर हस्बैंड है तो उसमें आएगा और अगर हस्बैंड नहीं है तो नहीं आएगा वो पेयर। तो इस तरह से क्या होगा, वो उसका एम क्रॉस डब्ल्यू का एक सबसेट बन जाएगा और वो एक रिलेशन होगा। इसके बाद स्टूडेंट एग्जाम्पल थ्री में यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे रिलेशन को अपने से पहले डिफाइन कर दे रहे हैं, यानी रिलेशन हम बता दे रहे हैं और उस रिलेशन को लिखने के लिए कहा जाता है, तो उस रिलेशन को हम लिखेंगे, ठीक है, इस तरह से सेट के फॉर्म में। जैसे मान लीजिए यहाँ पे सेट ए है, वो इसमें एलिमेंट है one two four, set B है, इसमें एलिमेंट है वन टू थ्री, ठीक है। इनका अगर हम Cartesian Product लेंगे तो ये हो जाएगा वन से इसका सभी ऑर्डर पे लेंगे one comma one, one comma two, one comma three, इस तरह से। फिर टू के साथ लेंगे two comma one, two comma two, two comma three, ठीक है। फिर फोर के साथ लेंगे four comma one, four comma two, four comma three. तो ये हो गया ए क्रॉस बी। अब मान लीजिए एक रिलेशन हम अपने से पहले से डिफाइन कर रहे हैं, बता रहे हैं, let R be a relation from A to B, A से बी में आर एक रिलेशन है डिफाइंड बाय, जिसको हम खुद से डिफाइन करें इस तरह से कि X comma Y belongs to R, यानी ये जो ऑर्डर पेयर है वो इस रिलेशन में रहेगा। कब रहेगा कि ये इम्प्लाई करेगा जब एक्स और वाई आपस में बराबर है। ये एक रिलेशन है, ठीक है। ये रिलेशन हमने पहले से डिफाइन कर दिया है, बता दिया कि इस रिलेशन में एक्स और वाई का वही पेयर रहेगा जहाँ पर एक्स और वाई दोनों आपस में इक्वल होगा, ठीक है। तो फिर ये रिलेशन क्या होगा, तो इस रिलेशन आर को अगर हम लिखेंगे तो हमें वही इसमें वही ऑर्डर पे लेना पड़ेगा जहाँ एक्स और वाई क्या होगा, आपस में इक्वल होगा, ठीक है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो रिलेशन में यहाँ इसका सबसेट होगा रिलेशन, तो यहाँ पे एक्स यानी पहला वाला एलिमेंट, वाई यानी दूसरा एलिमेंट, वो दोनों कहाँ कहाँ पे इक्वल है। तो यहाँ पे सिर्फ ऐसे दो ही है, एक है वन कोमा वन, या एक्स और वाई दोनों इक्वल, और एक है टू कोमा टू, बस यही दो एलिमेंट है और तो कहीं नहीं है एक्स और वाई इक्वल। तो फिर आर में कौन कौन सा एलिमेंट होगा, one comma one and two comma two. तो रिलेशन में क्या होता है, ये ये जो कंडीशन दिया रहता है यही रिलेशन है, यानी एक्स और वाई में क्या रिलेशन है कि रिलेशन ये है कि एक्स और वाई आपस में इक्वल है, ठीक है। ये रिलेशन क्या है कि एक्स और वाई आपस में इक्वल है। अब समझ में आ रहा है रिलेशन का मतलब कि वहाँ पे कुछ कंडीशन रहेगा कि एक्स और वाई उसी वक्त आपस में रिलेटेड होंगे जब वो इक्वल होंगे। तो इस तरह का रिलेशन हम अपने से भी डिफाइन कर सकते, बता सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने एक दूसरा रिलेशन का लिया, let R one, R one be a relation from A to B defined by R one. हमने एक, एक दूसरा रिलेशन ले लिया कि x comma y R one में होगा जब एक्स जो है वाई से बड़ा होगा तभी होगा। तो ये रिलेशन क्या होगा, तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर बोला जा रहा है जो एक्स यानी ये जो पहला एलिमेंट है ऑर्डर पेयर का वो बड़ा होगा किससे, ग्रेटर होगा किससे, वाई से, यानी जो सेकेंड एलिमेंट है उससे। तो फिर ऐसा कौन कौन सा एलिमेंट होगा यहाँ ए क्रॉस बी में, वो सभी आर वन में आ जाएगा इस रिलेशन में। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे पहला एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से बड़ा होना चाहिए, तो पहला एलिमेंट ये बड़ा, ऐसे यहाँ पे देखेंगे वन वन से तो बड़ा नहीं है, वन टू से भी बड़ा नहीं, वन थ्री से बड़ा नहीं, ये यहाँ पे देखिए ये हो गया टू वन से बड़ा, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ये टू वन से बड़ा, तो ये एलिमेंट आर वन में होगा। फिर यहाँ पे देखिए फोर कोमा वन, ये फोर ये जो है वन से बड़ा है सेकेंड एलिमेंट से, तो ये होगा फोर कोमा टू होगा एंड फोर कोमा थ्री होगा। समझ में आ गया। बाकी जो है पहला एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से बड़ा नहीं है तो फिर वो नहीं होगा। तो समझ में आ रहा है कि आर वन में क्या क्या होगा, two comma one, four comma one, four comma two and four comma three, क्योंकि इसमें सभी एक्स यानी जो पहला एलिमेंट है वो दूसरे एलिमेंट यानी वाई से बड़ा है, ठीक है, सब जगह पे। तो ये हो गया आर वन। तो इस तरह रिलेशन को लिखने के लिए देता है एग्जाम में। इस तरह मैंने एक और रिलेशन ले लिया, मान लीजिए R two be a relation from A to B defined by, इस तरह से डिफाइन किया कि एक्स रिलेटेड टू वाई, इस तरह से भी लिख सकते हैं हम और इस तरह से भी लिख सकते हैं, दोनों तरीके से। एक्स रिलेटेड होगा वाई के साथ जब ये इम्प्लाई कर रहा है कि एक्स जो है वाई के इक्वल होगा या वाई से छोटा होगा, यानी जो पहला एलिमेंट है वो दूसरे एलिमेंट के या तो बराबर हो या इक्वल हो, वही सब एलिमेंट आर वन में होगा, ठीक है। तो ऐसा होगा ये वन कोमा वन, इसमें एक्स और वाई दोनों इक्वल है, टू कोमा टू एक्स और वाई इक्वल है, है ना। और पहला एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से छोटा, तो ये होगा वन कोमा टू, इसमें एक्स वन है और वाई टू है, तो ये पहला वाला दूसरे से छोटा है, ये होगा वन कोमा थ्री, ये वन थ्री से छोटा है।
पहला एलिमेंट, और ये हो जाएगा टू कॉमा थ्री, पहला एक्स है दूसरा वाई है, तो ये इससे छोटा है, टू थ्री से छोटा है, तो ये आ हो गया, सॉरी ये होगा आर टू। तो समझ में आ रहा है कि रिलेशन में इस तरह से दे दिया जाता है क्वेश्चन में और हमें उस रिलेशन को लिखने के लिए कहा जाता है। तो ये जितना भी है अभी रिलेशन हमने लिखा R, R one, R two, ये सभी किसका ए क्रॉस बी का सबसेट ही है, है ना, तो रिलेशन है। तो इस तरह से इसके बाद यहाँ पर मैंने एक और रिलेशन यहाँ पे लिखा है, सेट ए मान लीजिए three four five six seven है और सेट बी है eight nine ten eleven twelve. Let R be a relation from A to B defined by, मान लीजिए आर एक हमने एक रिलेशन अपने से लिखा कि ए बी से रिलेटेड होगा, इम्प्लाई करेगा A divides B, A B को डिवाइड करेगा तभी वो उस रिलेशन में होगा। क्या होगा, ये जो पहला एलिमेंट है ऑर्डर पेयर का पहला एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को क्या करेगा, डिवाइड करेगा, तभी वो उस रिलेशन में रहेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ए और बी का Cartesian Product ले लेंगे, फिर उसमें से इस तरह चेक करेंगे। तो देखिए Cartesian Product लेने की भी ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने ये एग्जांपल यहाँ पे लिखा। जस्ट हमें ये करना, हमें तो पता है कि थ्री के साथ एट का पेयर लेना पड़ेगा, फिर थ्री के साथ नाइन का, फिर थ्री के साथ टेन का। तो यहाँ पे जस्ट हम इस रिलेशन में क्या कंडीशन है इसको देख ले कि यहाँ बोला जा रहा है पहला एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को डिवाइड करेगा तभी वो इस रिलेशन में होगा। तो यहाँ से जब हम पेयर बनाएंगे तो यहाँ से देख ले थ्री और एट का पेयर ले रहे हैं तो थ्री क्या एट को डिवाइड करता है, क्योंकि ये थ्री कॉमा एट जब आएगा तो ये होगा पहला एलिमेंट ए और ये दूसरा एलिमेंट होगा बी। तो ये अगर इसको डिवाइड करता है, थ्री अगर एट को डिवाइड करेगा तब वो इस रिलेशन में होगा। इस तरह से हम चेक कर लेंगे। तो थ्री एट का थ्री एट को डिवाइड नहीं करता, इसमें नहीं होगा। थ्री नाइन को डिवाइड करता, हाँ डिवाइड करता है, तो ये थ्री कॉमा नाइन यहाँ पे होगा। फिर थ्री टेन को डिवाइड नहीं करता, फिर थ्री किसको डिवाइड करता है, इलेवन को भी नहीं, फिर ट्वेल्व को डिवाइड करता है, तो थ्री कॉमा ट्वेल्व होगा। तो थ्री के साथ हो गया। अब फोर के साथ आइए, फोर किसको किसको डिवाइड करता है, फोर एट को डिवाइड करता है, तो फोर कॉमा एट सीरियली चलेंगे हम। फिर फोर किसको डिवाइड करेगा, एट नाइन को नहीं करेगा, टेन को नहीं करेगा, इलेवन को नहीं, ट्वेल्व को करेगा, तो फोर कॉमा ट्वेल्व। फिर फाइव के साथ करेंगे, फाइव टेन को डिवाइड करेगा ओनली, तो फाइव कॉमा टेन होगा इस रिलेशन में। और सिक्स सिक्स किसको डिवाइड करेगा, ओनली ट्वेल्व को, तो यहाँ पे होगा सिक्स कॉमा ट्वेल्व। और लास्ट में है सेवन, तो सेवन तो किसी को डिवाइड नहीं करेगा, तो बस ये होगा। तो ये जो रिलेशन है, जो इसका कंडीशन है कि पहला वाला दूसरे वाले एलिमेंट को डिवाइड करेगा, तो ये हो गया ये रिलेशन। तो इस तरह से हम इजीली लिख सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट टॉपिक है student relation on a set. Relation on a set, अभी जैसा हमने बताया रिलेशन, तो रिलेशन हमने कैसा पढ़ा, सेट ए से सेट बी, वहाँ पे दो अलग अलग सेट है, एक सेट ए है एक सेट बी है। सेट ए से सेट बी पे रिलेशन जब हमने किया तो ए क्रॉस बी हमने लिया, फिर उसका सबसेट लिया। तो मान लीजिए अगर एक ही से ये सेट है, सिर्फ सेट ए है, ठीक है, और हम उस पर रिलेशन अगर हम ए, ए, करेंगे रिलेशन वहाँ पे, तो हमें क्या करना होगा, सेट ए पे रिलेशन अगर हम बनाना चाहते हैं तो हमें ए के साथ ए का ही अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट ले लेते हैं, ए Cartesian Product, तो ये हो गया, इसको बोलते हैं रिलेशन ऑन ए सेट, या किसी किसी बुक में इन भी लिखा रहता है, रिलेशन इन ए सेट। तो रिलेशन इन ए सेट का मतलब एक सेट ए है, उसी सेट से उसी सेट पर अगर हम कोई रिलेशन अगर हम लिखते हैं तो उसको कहा जाता है रिलेशन ऑन ए सेट। और ऐसे जनरली रिलेशन मतलब हो रहा सेट ए अलग होगा, सेट बी अलग होगा, सेट ए से सेट बी। तो इसको भी हमें देख लेते हैं यहाँ पे। तो let A be a non empty set, A एक नॉन एम्प्टी सेट है। Then a relation R from A to itself, A से इट सेल्फ यानी ए से ए में, इट सेल्फ यानी खुद उसी में, अगर ए से ए में अगर हम कोई रिलेशन लिखते हैं तो उसको कहते हैं that is a subset of A cross A. जैसे वहाँ ए क्रॉस बी का सबसेट था तो ये ए क्रॉस ए का सबसेट होगा, सेम सेट से सेम सेट में रिलेशन, तो is called a relation on A, तो उसको कहते हैं हम लोग ए रिलेशन ऑन ए। दस इस तरह से R is a relation on A. अगर हम सेट ए में रिलेशन आर बोलते हैं तो इसका मतलब होगा जो ये रिलेशन जो है वो सेट ए से सेट ए का Cartesian Product का सबसेट होगा, ठीक है। आर जो होगा वो सबसेट होगा किसका, ए क्रॉस ए का। जब हम बोलेंगे R is a relation on A, और जब बोलेंगे R is a relation from A to B, तब वो होगा आर ए क्रॉस बी का सबसेट, ठीक है। तो यहाँ जब एक ही सेट होगा तो समझ लीजिएगा ए क्रॉस ए करना है। अच्छा, अब इसका एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जैसे ये सेट है one comma two comma three, तो ए क्रॉस ए क्या होगा, इसी सेट के इसी सेट के साथ हमें करना पड़ेगा Cartesian Product, यानी इसको दो बार अगर हम लिखेंगे तो फिर से वन टू थ्री लिखना पड़ेगा, है ना। ये सेट ए हो गया, तो वन से वन का ऑर्डर पेयर, फिर वन से टू का, फिर वन से थ्री का, इस तरह लिखेंगे, फिर टू से वन का, टू से टू का, टू का थ्री, इस तरह से अपने से भी कर सकते हैं। ये टोटल हो गया ऑर्डर पेयर। फिर थ्री से वन का, थ्री से टू का, थ्री से थ्री का, ये हो गया ये। अब मान लीजिए आर हम ये सब सेट लेते हैं, ए वन कोमा टू ये ये एलिमेंट हो गया, टू कोमा टू ये एलिमेंट हो गया, थ्री कोमा वन हो गया, टू कोमा थ्री हो गया, टू कोमा थ्री। तो ये चार एलिमेंट है, ये इसी का एलिमेंट है, तो आर क्या हो गया, ए क्रॉस ए का सबसेट हो गया, है ना, सबसेट हो गया। तो हम क्या बोलेंगे, R is a relation on A, ये आर जो है ये ए पर एक रिलेशन है। इसी तरह से यहाँ पर हमने एक दूसरा एग्जाम्पल लिया है। मान लीजिए सेट ए है, इसमें एलिमेंट है one two three four five six dot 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 fifteen sixteen, यानी सोलह एलिमेंट है टोटल, बाकी एलिमेंट मैंने नहीं लिखा। And R be a relation on A defined by, और हमने आर एक रिलेशन लिया सेट ए पर, ठीक है, या बी नहीं, सिर्फ एक ही सेट। इस तरह से हमने रिलेशन को डिफाइन किया। क्या डिफाइन किया कि आर जो होगा इसमें वो एलिमेंट, वो ऑर्डर पेयर होगा x comma y such that y जो होगा ये इक्वल होगा एक्स स्क्वायर के, यानी ये जो सेकेंड एलिमेंट है वो पहले एलिमेंट का क्या होगा, होल स्क्वायर होगा, ठीक है, होल स्क्वायर होगा। तो फिर आर इक्वल टू क्या होगा, इस सेट को हमें लिखना है। तो यहाँ पे ये समझिए जब हम ए क्रॉस ए करेंगे यानी हमें वो एलिमेंट लेना है कि जो सेकेंड एलिमेंट हम लेंगे उसका होल स्क्वायर होगा पहला वाला एलिमेंट, सेकेंड वाला जो एलिमेंट हम लेंगे उसका होल स्क्वायर होगा पहला वाला एलिमेंट, ठीक है। y जो है, अच्छा सॉरी, यहाँ पे y जो है ये x का स्क्वायर होगा, x का स्क्वायर इक्वल टू y होगा, x square equal to y होगा। यानी अगर हम x लेंगे वन, वन लेंगे तो फिर y कितना लेना होगा, वन का स्क्वायर लेना होगा। अगर हम x वन लेते हैं तो y कितना होगा, x स्क्वायर, मतलब वन का स्क्वायर यानी वन, ठीक है। अगर हम x टू लेते हैं तो y कितना लेना होगा, x का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर, यानी टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर। तो ये समझ में आ गया। तो इस तरह से हमें लिखना पड़ेगा। तो अगर हम x यानी वन लेंगे तो y होगा वन का स्क्वायर, ठीक है, y जो होगा वन का स्क्वायर होगा, तो यानी वन का स्क्वायर वन ही होगा। अगर हम x टू लेंगे तो y होगा टू का स्क्वायर, है ना, y जो होगा ये टू का स्क्वायर हो जाएगा, ये जो पहला एलिमेंट है तो फोर होगा। अगर हम यहाँ पे थ्री लेंगे तो ये एलिमेंट होगा थ्री का स्क्वायर नाइन होगा, वो भी इसमें है। अगर हम यहाँ पे फोर लेंगे तो इसका यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होगा। लेकिन अब अगर हम यहाँ पे फाइव लेते हैं तो फाइव का स्क्वायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव होगा। तो ट्वेंटी फाइव तो इस सेट में है ही नहीं, ट्वेंटी फाइव कहीं भी सेट में नहीं, सिक्सटीन तक है, तो फिर हम उसके बाद एलिमेंट नहीं ले सकते, वो इसमें नहीं आएगा। तो ये हो जाएगा हमारा रिलेशन। ओके, नेक्स्ट आते हैं student domain and range of a relation. एक रिलेशन का डोमेन और रेंज किसे कहते हैं, बहुत इजी है। ये रिलेशन मैंने एक लिखा, एग्जांपल वन वाला रिलेशन मैंने लिखा। तो इसमें क्या है, जो ये जितना भी ऑर्डर पेयर है, ऑर्डर पेयर का जो पहला एलिमेंट होता है, फर्स्ट एलिमेंट या फर्स्ट कोऑर्डिनेट, ये सभी one two two three three, ये सभी को बोला जाता है इस रिलेशन का डोमेन, ठीक है। और ये जो सेकेंड एलिमेंट है या सेकेंड कोऑर्डिनेट है, A B C A C, ये भी जो है इसको रेंज कहा जाता है इस रिलेशन का। ओके, बहुत इजी है। तो यहाँ पे डोमेन क्या होगा, डोमेन, और डोमेन को इस तरह लिखा जाता है, रिलेशन का डोमेन को डोम आर लिखा जाता है इस तरह से। तो इसका डोमेन क्या होगा, वन होगा, वन टू, दो बार है तो हमें पता है सेट में कि सेम एलिमेंट को रिपीट नहीं किया जाता है, तो टू एक ही बार लिखा जाएगा, फिर थ्री है दो बार तो थ्री एक बार लिखा जाएगा। रेंज क्या होगा, रेंज में यहाँ ए है, यहाँ बी, फिर सी है, ए बी सी, फिर ए है फिर सी है, तो दोबारा ए सी को रिपीट नहीं करना। तो रेंज रिलेशन का रेंज को रेंज आर लिखा जाता है, यानी आर का रेंज, ठीक है, रिलेशन का रेंज इस तरह लिखा जाता है। वही डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, let R be a relation from a set A to set B, मान लीजिए सेट ए से सेट बी में एक रिलेशन आर है, then the set of all first coordinates of elements of R, R के जितने एलिमेंट है, एक दो तीन चार पाँच छः जो भी एलिमेंट है, आर के जितने एलिमेंट है उसका जो फर्स्ट कोऑर्डिनेट है, फर्स्ट कोऑर्डिनेट है यानी ये, यानी ये पहला वाला, ये जितना भी पहला कोऑर्डिनेट है, is called the domain of R, written as dom R, और उसको डोम आर लिखा जाता है। And the set of all second coordinates of the elements of R, R के जितने एलिमेंट है उसका जो सेकेंड कोऑर्डिनेट है is called the range of R, और उसको लिखा जाता है रिटन एज रेंज आर। तो ये क्लियर हो गया डोमेन और रेंज किसे कहते हैं। इसके बाद स्टूडेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट है और इससे बहुत सारा क्वेश्चन बनता है कि एक सेट ए है, एक सेट बी है, ठीक है, दोनों मान लीजिए फाइनाइट सेट, इसमें कुछ एलिमेंट है, इसमें कुछ एलिमेंट है, तो सेट ए से सेट बी में हम टोटल कितना रिलेशन बना सकते हैं, कितना number of, total number of relation हम कितना बना सकते हैं, तो ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये मान लीजिए let A and B be two finite set, मान लीजिए ए और बी दो फाइनाइट सेट है, यानी इसमें लिमिटेड एलिमेंट है, इसमें कुछ एलिमेंट होंगे, इसमें कुछ एलिमेंट होंगे। मान लीजिए ए सेट में एम एलिमेंट है, ए कॉन्टेंस एम एलिमेंट, और मान लीजिए बी सेट में एन एलिमेंट है, ठीक है। तो फिर आ, इनके Cartesian Product में कितने एलिमेंट होंगे, ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होंगे, हमें पता है सेट ए में अगर एम एलिमेंट है, सेट बी में एन एलिमेंट है, तो इनके Cartesian Product में एम इंटू एन, यानी इसके जितने एलिमेंट इसके जितने एलिमेंट उसको इंटू करना पड़ता है, मल्टीप्लाई। तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होंगे, एम इंटू एन, यानी एम एन एलिमेंट होंगे, ठीक है। अब ए से बी में कितने रिलेशन बना सकते हैं, रिलेशन मतलब मैंने क्या कहा, ए से बी का, ए और बी के बीच में रिलेशन मतलब ए क्रॉस बी का सबसेट, तो ए क्रॉस बी का जितना सबसेट होगा उतना ही रिलेशन होगा, ठीक है। ए क्रॉस बी का सबसेट ही तो रिलेशन होता है। तो ए क्रॉस बी यानी ये एक सेट है, सेट का टोटल कितना सबसेट होता है, ये हमने इससे पहले चैप्टर में देखा कि ए क्रॉस बी में जितने एलिमेंट होंगे उसका टोटल सबसेट क्या होता है, टू का पावर एन। तो यहाँ ए क्रॉस बी में एलिमेंट है एम एन, तो total number of subset A cross B का कितना होगा, टू का पावर जितने एलिमेंट है यानी एम एन, ठीक है, टू का पावर एम एन। तो ये हो गया ए क्रॉस बी का टोटल इतना सबसेट है, मतलब इतना ही टोटल ही रिलेशन होगा, क्योंकि ए क्रॉस बी का जितना सबसेट होगा उतना ही रिलेशन होता है। तो total number of relation from A to B क्या होगा, टू का पावर एम इंटू एन, ठीक है। यानी टू का पावर हमें क्या करना है, सेट ए का एलिमेंट इंटू सेट बी का एलिमेंट। अब एक एग्जांपल मैंने ये ले लिया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मान लीजिए अगर हमें सेट ए पर रिलेशन निकालना है, total number of relation on set A, यानी सेट ए में टोटल रिलेशन मतलब ए से ए में टोटल रिलेशन कितना होगा, तो इसका सबसेट होगा। तब हमें क्या करना है, टू का पावर एम इंटू एन नहीं करके एम ए में एम एलिमेंट था और फिर ए में एम एलिमेंट है, तो एम इंटू एम हो जाएगा, तो एम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बी में टोटल रिलेशन निकालेंगे यानी सेट बी से सेट बी में, तो यहाँ एन इंटू एन हो जाएगा, टू का पावर एन स्क्वायर हो जाएगा। इसको समझना है।
यहाँ मैंने एग्जांपल ले लिया, मान लीजिए सेट ए है, इसमें थ्री एलिमेंट है, सेट बी है, इसमें दो एलिमेंट है, तो ए से बी में टोटल कितना रिलेशन होगा, तो टू का पावर सेट ए में three element into set B में two element, three into two, two का पावर सिक्स, यानी सिक्सटी फोर रिलेशन हम बना सकते हैं ए से बी में। ओके, और अब एक लास्ट टॉपिक में है इन्वर्स रिलेशन, बस इसको इसके बाद मैं एक्सरसाइज फिर इसको स्टार्ट करूँगा। तो इन्वर्स रिलेशन क्या है, इन्वर्स मतलब ही होता है उल्टा। तो मान लीजिए एक रिलेशन आर है सेट ए से सेट बी में, let R be relation from set A to set B, then the inverse relation of R denoted by R inverse. अगर आर एक रिलेशन होगा ए से बी में तो इसके इन्वर्स को हम लोग आर और यहाँ पर माइनस वन जैसा लिखते हैं, इसको आर इन्वर्स पढ़ा जाता है, माइनस वन नहीं पढ़ा जाता, ठीक है, इसको आर इन्वर्स बोलते हैं, इस तरह से लिखा जाता है। Is a relation from set B to set A. अगर आर एक रिलेशन होगा ए से बी में तो उसका इन्वर्स जो होगा वो बी से ए में होगा, ठीक है। ए से बी में आर है तो आर इन्वर्स क्या होगा, बी से ए में एक रिलेशन होगा और उसको इस तरह से लिखा जाता है। आर इन्वर्स मतलब इसमें जो एलिमेंट होगा वाई कोमा एक्स होगा, such that x comma y belongs to R. मतलब अगर एक्स कोमा वाई ये ऑर्डर पेयर आर में होगा तो इसका उल्टा यानी वाई पहले लिखेंगे एक्स बाद में लिखेंगे, ये होगा आपके आर इन्वर्स में, उसके इन्वर्स में, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल मैं लिया हूँ, एक एग्जांपल वन में यानी शुरू में जो मैंने एग्जांपल लिखा था उसमें ये एक रिलेशन मैंने लिखा one comma A two comma B two comma C इस तरह लिखा था। तो इसका इन्वर्स क्या होगा, जस्ट ये आगे पीछे हो जाएगा। ये जैसे एक्स वाई अगर आर में है तो यहाँ पे आर इन्वर्स में होगा ए वाई कोमा एक्स, यानी ए को पहले लिखेंगे वन को बाद में लिखेंगे, ठीक है। A comma one comma A R में है तो ए कोमा वन हो जाएगा आर इन्वर्स में। यहाँ टू कोमा बी है तो यहाँ बी कोमा टू हो जाएगा, टू कोमा सी है सी कोमा टू हो जाएगा, थ्री कोमा है ए कोमा थ्री हो जाएगा, थ्री कोमा सी है सी कोमा थ्री हो जाएगा। तो समझ में आ गया इन्वर्स निकालना बिल्कुल ईजी, जस्ट यहाँ पे हम एक्स को वाई वाई को ए में चेंज कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसके रिलेटेड कुछ नोट्स है। पहला है every relation R from set A to set B has a has an inverse relation. हर एक रिलेशन का इन्वर्स रिलेशन तो होगा ही होगा, है ना। तो ये एक पॉइंट है। दूसरा है कि आर इन्वर्स का अगर हम डोमेन देखेंगे, डोमेन, तो इसका जब डोमेन लेंगे तो ये होगा ए बी सी डी होगा, वो क्या हो जाएगा, वो आर वो आर का वो रेंज हो जाएगा, है ना, रेंज ए बी सी। क्यों? क्योंकि इसका जो सेकेंड एलिमेंट है वो इसमें चेंज होकर पहला एलिमेंट हो जा रहा है सभी जगह। तो अगर आर इनवर्स का डोमेन जो होगा वो आर का रेंज हो जाएगा, ठीक है। और आर इनवर्स का जो रेंज होगा, इसका जो रेंज है यानी one two two three three जो भी है वो क्या है, वो आर का डोमेन है, क्योंकि उसमें वो चेंज होकर पहला एलिमेंट बन जा रहा है, ठीक है। तो आर इनवर्स का डोमेन बराबर है आर का रेंज और आर इनवर्स का रेंज बराबर है आर का डोमेन। तो स्टूडेंट ये हमारा जो है बेसिक Introduction Relation का कंप्लीट हुआ। इसके बाद इसके एक्सरसाइज टू बी है, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करूंगा, ओके। और जो कुछ स्टूडेंट्स मैंने अभी बताया इसका मैं pdf फाइल बना करके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको download करके भी रख सकते हैं।
Okay, thank you very much for watching.